गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम आपको मैथ्स क्लास फोर्थ की पेज नंबर 92 इसमें बच्चों जो रिवीजन सिग्नल है, इसमें आपको क्वेश्चन नंबर वन के बारे में समझाते हैं। Multiple choice questions MCQs tick the correct option. आपको जो सही ऑप्शन दे रखे हैं, इसमें फोर ऑप्शंस दे रखे हैं, इसमें से सही कौन सा है उस पर आपको टिक करना है। Which one of the following is a unit fraction. तो बच्चों आपको समझाया था पिछली क्लास में हमने कि यूनिट फ्रैक्शन का मतलब होता है जिसमें ऊपर जो न्यूमरेटर वाली संख्या होती है उसमें वन होता है। तो इनमें सभी आपने देखा वन टू थ्री और फोर्थ में केवल वन जो न्यूमरेटर है ऊपर वो इसमें थर्ड में है, इसी थर्ड ऑप्शन सही है। इसमें देखें which one is one upon eight of seventy two. तो एट से आपने सेवेंटी टू को जो डिवाइड करेंगे तो ये नाइन बार डिवाइड होगा, इसलिए इसका आंसर बच्चे होगा नाइन। ये फोर वाला ऑप्शन सही है इसमें। तो इसमें देखिए question number C, which fraction do we get on dividing a whole number into two equal parts. तो बच्चों जब हम किसी संख्या को टू से डिवाइड करते हैं तो जो संख्या आती है वह क्या होती है, उस संख्या का हाफ होती है। तो इसलिए इसमें जो ऑप्शन है option number second one half, यानी वह संख्या आधी हो जाएगी, इसलिए ये इसका आंसर सही है। तीसरा वो डी देखें हम, a collection has 84 objects. एक कलेक्शन में, एक संग्रह में, यानी 84 वस्तुओं का एक कलेक्शन है, एक समूह है, संग्रह है। Then how many objects are there in one fourth of the collection. तो बच्चों वन फोर्थ यानी 84 का आप निकालें वन फोर्थ, तो वन फोर्थ हो गया फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट और फोर वन जा फोर, तो क्या आ गया ट्वेंटी वन। तो ये ट्वेंटी वन वाला आंसर आपका सही है। अब बच्चों देखिए question number E, how many numerals are there in fraction. एक फ्रैक्शन में कितनी संख्याएँ होती हैं, तो आपको पता है दो संख्या होती हैं, एक संख्या ऊपर होती है और एक संख्या नीचे होती है, तो इसमें टू वाला आपका राइट ऑप्शन है।
अब देखें question number two, calculate the following fractions. अब इसको कैलकुलेट करना है, गणना करनी है, इसकी सॉल्यूशन करना है, इसका किस प्रकार से हो सकता है। फाइव नाइन्थ, इसका मतलब है संख्या बन गई आपकी फाइव अपॉन नाइन। इसको कैसे पढ़ते हैं, five ninth of sixty three, of का मतलब मल्टीप्लाई, और सिक्सटी थ्री को आपने किया नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, तो आपका आंसर आएगा थर्टी फाइव। इसी प्रकार बी वाला करना है आपको फोर सिक्स यानी four upon six into fifty four, तो सिक्स से आपने जब इसको डिवाइड करेंगे तो नाइन बार नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, इसका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, एक collection of forty eight objects, forty eight objects का एक कलेक्शन है वस्तुओं का, then how many objects are there in one six, तो one six, one upon six multiply forty eight, six eight जा फोर्टी एट, तो एट आंसर आ गया इसका। इसी प्रकार क्वेश्चन नंबर फोर देखें, write the next three fraction of the following, तो इसके नेक्स्ट थ्री ऑप्शंस देखने हैं आपको। वन बाई फाइव, इसमें टू का मल्टीप्लाई ऊपर करें, टू का मल्टीप्लाई नीचे करें तो आ गया two upon ten, two upon ten में टू का मल्टीप्लाई ऊपर किया फोर, इस नीचे वाले डिनोमिनेटर में किया आपका टेन टू जा ट्वेंटी आ गया। अब फोर टू जा एट, ट्वेंटी टू जा फोर्टी, अब फिर इसमें मल्टीप्लाई करो, फिर टू का करें, एट टू जा सिक्सटीन और फोर्टी टू जा एट्टी, फिर आज इसमें आप टू का मल्टीप्लाई करेंगे तो thirty two upon one hundred sixty आ जाएगा। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर सी और डी ये आपको अपने आप करना है। अब आपको अपनी जो नोटबुक है उसमें question number two, question number three और फोर ये आपको अपनी नोटबुक में करना है, बाकी का काम आपको बुक में फिलअप करना है। ओके बच्चों, हैव ए नाइस डे। कल हम आपको क्वेश्चन नंबर फाइव से आगे डिस्कशन करेंगे।